Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSAOne course। और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम selection sort के बारे में। इससे पहले हमने bubble sort, insertion sort देख लिया है, आज हम देखने वाले हैं selection sort कैसे काम करता है। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं, एक एग्जांपल समझने का ट्राई करते हैं इसे, ठीक है। तो इस वाले एरे के लिए समझते हैं, यहाँ पर हमारा एन जो है वो सिक्स है और selection sort कैसे काम करता है। तो हमने इससे पहले देखा था insertion sort और थोड़ा बहुत सेम है, इसीलिए यहाँ पर कंफ्यूजन भी होती है कई बार कि कौन सा वाला algorithm कौन सा रहने वाला है, ठीक है। लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, मैं बहुत ही अच्छे तरीके से दोनों को डिस्टिंक्शन करने वाला हूँ, ठीक है। मुझे भी जब मैंने सीखना स्टार्ट किया था तो selection sort और insertion sort में समझ नहीं आता था कौन सा वाला कौन सा है, लेकिन नाम से भी समझ में आ जाएगा और आपको भी काम से भी समझ में आएगा किस तरीके से दोनों दोनों अलग हैं। तो selection sort के अंदर हम क्या करते हैं, हर बार एक एलिमेंट सेलेक्ट करते हैं अनसॉर्टेड एलिमेंट एरे के अंदर से और उसको लगा देते हैं सॉर्टेड एरे के अंदर, ठीक है। आप बोलोगे insertion sort के अंदर भी यही कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर हम सेलेक्ट कर रहे हैं। सेलेक्ट कैसे कर रहे हैं, मिनिमम एलिमेंट सेलेक्ट कर रहे हैं, बस ये लाइन पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके अंदर हम सेलेक्ट करते हैं मिनिमम एलिमेंट। तो अनसॉर्टेड एरे के अंदर जो भी मिनिमम एलिमेंट है उसको पकड़ो और उसको सबसे पहली पोजीशन पर लगा दो, ठीक है। सबसे पहले शुरुआत में कोई भी एरे सॉर्टेड नहीं है यहाँ पर, ठीक है, पूरा का पूरा एरे अनसॉर्टेड है, सॉर्टेड पार्ट आपका इतना सा है। तो मैं इसको जरा ब्लू वाले से कर देता हूँ, ठीक है। तो, तो इतना पार्ट आपका सॉर्टेड है और ये पूरा पूरा पार्ट आपका अनसॉर्टेड है। शुरुआत में आप क्या करोगे, इस अनसॉर्टेड एरे के अंदर से सबसे छोटा एलिमेंट लोगे और उसको सबसे आगे डाल दोगे। ऐसा होना भी चाहिए, ठीक है। आपका सॉर्टेड एरे होता है तो उसके अंदर सबसे पहला एलिमेंट जो होता है वो सबसे छोटा एलिमेंट होता है, राइट। तो सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, सबसे छोटा एलिमेंट देखोगे आप, ये रहा, सबसे छोटा एलिमेंट वन है। तो इसको आप लोगे और इसको इस अनसॉर्टेड एरे के अंदर सबसे पहली पोजीशन पर डाल दोगे। तो किस तरीके से डालेंगे, यहाँ पर अगर आपने इसको डाल दिया तो ये एलिमेंट कहाँ जाएगा, तो ये वाला एलिमेंट इसकी जगह पर चला जाएगा, ठीक है। तो वन को यहाँ पर डाल दो, फोर को यहाँ पर डाल दो, ये हो जाएगा आपका वन यहाँ पर आ जाएगा, फोर यहाँ पर आ जाएगा, नाइन टू थ्री सिक्स, ठीक है। बाकी पूरा का पूरा एरे आपका ऐसे कैसे रहेगा। आपने बस पहले पास के बाद सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढा और उसको यहाँ पे पहली जगह पर डाल दिया और आप बोलोगे ठीक है इतना एरे मेरा अब sort हो चुका है। और आप क्या करोगे, इतना एरे आपका अभी भी अनसॉर्टेड है, तो हम क्या करेंगे, इस अनसॉर्टेड एरे के अंदर अगेन सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करेंगे। आप कौन सा छोटा एलिमेंट है इसके अंदर, तो इतने पार्ट में, ठीक है, इतना पार्ट भूल जाओ, इतने पार्ट के अंदर सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा, सबसे छोटा एलिमेंट है ये वाला। इसको लेंगे और इस अनसॉर्टेड वाले पार्ट के सबसे पहले एलिमेंट के साथ स्वैप कर देंगे। तो फोर के साथ टू को स्वैप कर देंगे, तो अब आ जाएगा टू यहाँ पर, फोर यहाँ पर चला जाएगा, तो one two nine four three six. तो इस तरीके से आप देख रहे हो हर इटरेशन के बाद हमारा आगे से एरे sort होते आ रहा है। पहले आपका वन था, then आपका वन टू हो गया, ठीक है, अब इतना पार्ट आपका sort हो चुका है। अब इस अगेन इस अनसॉर्टेड एरे के अंदर से हम सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढेंगे, सबसे छोटा एलिमेंट है थ्री, इसको इसके साथ स्वैप कर देंगे, नाइन आ जाएगा यहाँ पर, थ्री आ जाएगा यहाँ पर, वन टू थ्री और फोर नाइन सिक्स।
ठीक है। ऐसा करने के बाद आपका इतना पार्ट sort हो चुका है अब, और अब आपका अनसॉर्टेड एरे है ये वाला। अगेन हम इस वाले पार्ट के अंदर सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है वो ढूंढेंगे। सबसे छोटा एलिमेंट हमें मिल गया इस जगह पे, तो इस वाले एलिमेंट को इसी एलिमेंट के साथ स्वैप कर देंगे। आप बोलोगे भैया यहाँ पर स्वैप करने का फायदा ही नहीं है कोई, तो हाँ इसका भी हम चेक लगा देंगे एक कोड के अंदर जब हम कोड करेंगे कि अगर यही वाला एलिमेंट है सबसे छोटा एलिमेंट जिसके साथ आपको स्वैप करना है तो स्वैप करने की जरूरत ही नहीं है, आगे बढ़ जाओ, ठीक है। आपका अब इतना पार्ट sort हो चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हो पासेस भी आप लिख सकते हो, तो फर्स्ट पास ये रहा, ये सेकंड पास के अंदर ये होगा, थर्ड और ये फोर्थ पास है। ओके, तो अब यहाँ पर आएंगे, हमारा अनसॉर्टेड एरे जो है वो इतना है, सिर्फ इतना। इस पार्ट के अंदर सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, तो ये वाला है सिक्स, तो इसको हम इस वाले के साथ स्वैप कर देंगे, तो सिक्स आ जाएगा यहाँ पे, नाइन आ जाएगा यहाँ पे। तो अगेन one two three four six nine, ठीक है। तो इतना पार्ट अब हमारा sort हो चुका है। अगर हमारा n minus one element sort हो चुका है तो ये कहना सेफ होगा कि हमारा पूरा का पूरा एरे sort हो चुका है। हाँ सही बात है, अगर इतना एरे आपका sort हो चुका है, ठीक है, तो इसके बाद जो लास्ट वाला एलिमेंट है वो ऑलरेडी सॉर्टेड ही होगा, वो अपनी असली जगह पे ही होगा। उसका मतलब यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा एरे sort हो चुका है, ये पूरा का पूरा एरे आपका फिफ्थ इटरेशन के अंदर sort हो जाएगा, ठीक है। तो हर बार हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हर बार हम छोटा एलिमेंट ढूंढ रहे हैं, सबसे छोटा एलिमेंट अनसॉर्टेड एरे के अंदर कौन सा है और उसे अनसॉर्टेड एरे के अंदर ही फर्स्ट एलिमेंट के साथ स्वैप कर दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो हमारा आउटर लूप जो है वो आपका जीरो से लेकर एन माइनस वन तक जा रहा है। हम यहीं तक गए थे, इसके बाद हमने कुछ नहीं किया, तो मतलब आउटर लूप जो है आपका वो एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार चला है। एन आपका सिक्स है तो आपका आउटर लूप आपका एन माइनस वन टाइम चला है। तो जीरो से लेकर हम एन माइनस वन तक आउटर लूप चलाएंगे और इनर लूप के अंदर हम क्या करेंगे, इनर लूप के अंदर हम हमेशा आगे से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आपका अगर आई जीरो है तो आई प्लस वन से हम स्टार्ट करेंगे और एन तक जाएंगे और सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढेंगे कि सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा, और सबसे छोटे वाले एलिमेंट को पकड़ेंगे और उसे आई के साथ स्वैप कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से वाला कोड रहने वाला है, बहुत ही सिंपल सा कोड है। मैं जरा कोड करके दिखाता हूँ आपको और इजीली समझ में आ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले तो बाहर वाला लूप आएगा यहाँ पे, तो बाहर वाला लूप जो है वो हमारा जीरो से लेकर एन माइनस वन तक जा रहा है। तो ये हमारा हो गया आउटर लूप। अब हमें अगला करना क्या है, इसके अंदर हमें एक इनर लूप चलाना है और इस वाले पार्ट के अंदर सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करना है, राइट। इस वाले पार्ट के अंदर सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करना है, तो एक मिनिमम बनाना पड़ेगा हमें। तो एक मैं मिनिमम बना लेता हूँ इंट मिन, और उसको मैं इनिशियलाइज कर लेता हूँ अभी फिलहाल आई के साथ ही, ठीक है। और एक फॉर लूप बनाना है हमें अगेन, जो कि हमारा आई प्लस वन से स्टार्ट होगा, एंड तक जाएगा पूरा का पूरा, क्योंकि सारे के सारे एलिमेंट चेक करने हैं हमें एंड तक। छोटा एलिमेंट एंड में भी हो सकता है, सबसे छोटा एलिमेंट। और जैसे हमें सबसे छोटा एलिमेंट मिलता है हमें उसे स्वैप कर देना है। सबसे पहले इसके अंदर हम सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो मिनिमम एलिमेंट ढूंढने वाली कैलकुलेशन इस वाले लूप के अंदर होगी। वो कैसे होगी कि अगर आपको लगता है कि कोई भी पोजीशन, कोई भी एलिमेंट ए ऑफ जे वो आपके मिनिमम एलिमेंट से छोटा है, तो आप अपने मिनिमम एलिमेंट को अपडेट कर दोगे, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, if A of J is less than A of min, अगर ऐसा कभी भी होता है तो आप अपने मिन को अपडेट कर दोगे, बोल दोगे मिन जो है वो ये वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें अपना मिनिमम एलिमेंट मिल जाएगा। जैसे ही फॉर लूप खत्म होगा हमें अपना मिनिमम एलिमेंट मिल जाएगा कि मिनिमम एलिमेंट किस पोजीशन पे है। और जैसे हमें मिनिमम एलिमेंट मिल गया हम अपने मिनिमम एलिमेंट को आ, अपनी करंट पोजीशन के साथ स्वैप कर देंगे, ठीक है। तो हमारी करंट पोजीशन सपोज अभी फिलहाल आई थी करंट पोजीशन और अभी मिनिमम एलिमेंट हमारा कुछ और हो गया होगा। अगर कुछ और नहीं हुआ तो आपका मिनिमम एलिमेंट अभी भी आई होगा, तो वहाँ पर स्वैप करने की जरूरत ही नहीं है। जैसा हमने यहाँ पर देखा था कि मिनिमम एलिमेंट आपका आई था जो कि ये वाली पोजीशन थी, और आगे बढ़ गए हम, लेकिन अभी भी मिनिमम एलिमेंट यही है, तो यहाँ पर स्वैप करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो ऐसा अगर है आपका कि आपका जो जो पोजीशन मिनिमम है वही आपकी आई के बराबर है, तो कोई भी स्वैप करने की जरूरत नहीं है। तो उसके लिए एक इफ कंडीशन यहाँ पर लगा देंगे कि if minimum is not equals to I, तो स्वैप नहीं करना है, लेकिन अगर आपका आई के बराबर नहीं है तभी आपको स्वैप करना है, ठीक है। अगर आपका आई के बराबर नहीं है तो हम स्वैप कर देंगे यहाँ पे। तो मैं स्वैप वाला फंक्शन जो मैंने bubble sort के अंदर बनाया था वही मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि एरे को लो और मिनिमम पोजीशन और आई वाली पोजीशन को आपस में स्वैप कर दो, और ये हमारा यहाँ पे आउटर लूप यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा इनर लूप यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा selection sort काम करता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो जरा ड्राई रन करके देख लेते हैं, अगर अभी समझ में नहीं आया तो ड्राई रन करेंगे तो हमें अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो पहले हमने यहाँ से आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आई हमारा जीरो है और मिनिमम हमारा हो जाएगा आई, ठीक है। मिनिमम हमारा अभी भी ये वाला एलिमेंट है फोर, और जे हमारा आई प्लस वन होगा, ठीक है। यहाँ से हम आगे बढ़ना स्टार्ट करेंगे, इस जगह से वन से लेकर आगे बढ़ते जाएंगे और सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करेंगे। तो क्या ए ऑफ जे क्या वन फोर से छोटा है? तो हाँ वन फोर से छोटा है, तो हम बोलेंगे मिनिमम जो है अब ये हो गया है। मैं यहाँ पे इंडिसेस लिखता हूँ zero one two three four five, तो अब हमारा मिनिमम हो जाएगा वन, ठीक है। मिनिमम हो जाएगा वन, ठीक है। वन इंडेक्स हो गया यहाँ पे, ये वन एलिमेंट नहीं है, वन इंडेक्स है। हाँ, यहाँ पर हम हमेशा मिन के अंदर हमेशा इंडेक्स डाल रहे हैं, तो मिनिमम हमारा हो जाएगा इंडेक्स वन। क्या नाइन ए ऑफ जे वो मिन से छोटा है? तो मिन से छोटा नहीं है तो हम कुछ नहीं करेंगे। सेम टू वन से छोटा नहीं है, थ्री भी वन से छोटा नहीं है, सिक्स भी वन से छोटा नहीं है, तो ये वाला लूप यहाँ पर खत्म हो जाएगा और मिनिमम एलिमेंट हमारा वन है, मिनिमम इंडेक्स हमारा वन है, ठीक है। तो हम यहाँ पर चेक करेंगे क्या मिनिमम इंडेक्स जो है वो आई के बराबर नहीं है? तो हाँ नहीं है, क्योंकि मिनिमम इंडेक्स है हमारा वन और आई है हमारा फिलहाल जीरो, तो हम इन दोनों को स्वैप कर देंगे। तो इस एलिमेंट और इस एलिमेंट को हम स्वैप कर देंगे, तो स्वैप करने के बाद ये ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। अब अगली इटरेशन में आ जाएंगे हम, हमारा आई जो है वो अब वन हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा आई हो जाएगा वन और मिनिमम हो जाएगा आई के बराबर, तो मिनिमम भी हमारा वन ही रहेगा। अब हमारा अगला फॉर लूप स्टार्ट होगा, फॉर लूप हमारा स्टार्ट होगा टू से, ठीक है। फॉर लूप हमारा स्टार्ट होगा टू से, नाइन से लेकर हम आगे बढ़ेंगे। हम चेक करेंगे कि क्या जो नाइन पे एलिमेंट प्रेजेंट है वो फोर वाले एलिमेंट से छोटा है, तो नहीं, ऐसा नहीं है। क्या टू ये वाला एलिमेंट इससे छोटा है, तो हाँ ऐसा है, तो मिनिमम को हम अपडेट कर देंगे, मिनिमम हो जाएगा हमारा थ्री के बराबर, ठीक है। थ्री इंडेक्स है तो मिनिमम हमारा हो जाएगा थ्री के बराबर।
अगेन आगे बढ़ेंगे, क्या थ्री जो है वो आ, इस मिनिमम एलिमेंट से छोटा है? तो ऐसा नहीं है। तो सिक्स इस टू से छोटा नहीं, तो सबसे छोटा एलिमेंट हमें मिल चुका है वो इस इंडेक्स पे है जो कि है थ्री। थ्री इंडेक्स पर हमें सबसे छोटा एलिमेंट मिल गया और वो इस आई के बराबर नहीं है, ठीक है, ये दोनों अलग अलग हैं। तो हम यहाँ पर स्वैपिंग अगेन कर देंगे, तो इस वाले एलिमेंट को इस वाले एलिमेंट के साथ स्वैप कर देंगे, ठीक है, जो आई इक्वल्स टू वन है और जो I equals to minimum equals to three है, इन दोनों को स्वैप कर देंगे तो टू आ जाएगा यहाँ पर, फोर आ जाएगा यहाँ पर, और अब हमारा अनसॉर्टेड एरे ऐसा हो चुका है। तो इसी प्रोसेस को हम रिपीट करते रहेंगे और फाइनली हमें हर बार करना क्या है, हर बार सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढना है और उसको स्वैप कर देना है करंट एलिमेंट के साथ। तो सिमिलरली ऐसे करके आगे बढ़ते रहेंगे और हमारा पूरा का पूरा एरे फाइनली पूरा sort हो जाएगा। और कोड भी बहुत सिंपल सा आपको दिख ही रहा होगा, ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसकी अगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी ओ ऑफ एन स्क्वायर ही रहेगी हमेशा, क्योंकि आप देख रहे हो हमेशा आप आई इक्वल्स टू जीरो से लेकर एन माइनस वन तक जा रहे हो, मतलब हमेशा आप ये तो कर ही रहे हो, आपका आउटर लूप जो है वो एन माइनस वन तक जा ही रहा है, तो आपका एन तक जा रहा है। और हर बार आप पहले आपने पूरा पूरा एन ट्रेवल किया, राइट, उसके बाद आपने एन माइनस वन ट्रेवल किया, देन आपने एन माइनस टू ट्रेवल किया, तो इस तरीके से आप देख रहे हो आपका O of N square complexity आ रही है, ठीक है। तो ये वाला लूप भी एन टाइम चल रहा है, ये वाला भी लूप आपका एन टाइम चल रहा है, तो आपकी आप कह सकते हो कि big O of N square यहाँ पर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकल के आती है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इसकी कांस्टेंट ही है। तो ये है हमारा selection sort. इसके बाद हम आगे बात कर रहे होंगे quick sort की, देन हमारी मर्ज sort की, तो वो सब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो को कर देना लाइक अगर पसंद आई है तो, और कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye.